This is Kapil Kadian your science Guruji. इस वीडियो के अंदर आपके लेके आए हैं most important topic for your board exam. तो चैप्टर Haloalkanes and Haloarenes की वो सभी NCERT reactions आज आपको कराई जाएंगी, जिसके अंदर आपकी सभी preparation, electrophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction, preparation reaction और साथ में सारी name reaction वन वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है, जो आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए और जो भी फ्रेंड्स मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जिन बच्चों ने अभी तक हमारे हैंड रिटन नोट्स को डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो चैप्टर वाइज सभी नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के अंदर chemistry में आपको टॉप कराने वाले हैं। तो हमारे पास जो फर्स्ट reaction रहेगी इस चैप्टर के अंदर using of a thionyl chloride. तो ये सबसे पहले हमारे पास है preparation of a haloalkane. तो हेलो एल्केन की जो पहली प्रिपरेशन है बेसिकली बच्चों using of a thionyl chloride. तो थायनाइल क्लोराइड क्या होता है, SOCl2। अब इस केस में हमने क्या लेके चलना है, अल्कोहल ग्रुप लेके चलना है। यहाँ पर हमने इथेनॉल लिया, C S three C S two O H plus उसमें हमने क्या डाल दिया, एस ओ सी एल टू डाल दिया। तो यहाँ पर जो हमारे पास जो फॉर्मेशन बन के आती है OH है बेसिकली, यहाँ से सी एल ओ एच को रिप्लेस करेगा और सी एल अटैच हो जाएगा। तो हमारे पास C S three C S two और सी एल बनेगा, प्लस सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, प्लस एच सी एल गैस निकलेगी। अब इस केस के अंदर यदि हम बात करते हैं तो बच्चों यहाँ पर जो हमारे पास प्योर एल्काइल हैलाइड की फॉर्मेशन आती है, क्योंकि SO2 और HCl दोनों ही बेसिकली यहाँ पर गैस की फॉर्म में निकल के आती है, ये भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। सेकंड जो हमारे पास यहाँ पर प्रिपरेशन है using of a hydrogen halide. Hydrogen halide हमारे पास क्या है यहाँ पर HX, तो X हमारे पास क्लोरो फ्लोरो ब्रोमो आयोडो, तो यहाँ से हम कोई भी ले सकते हैं। तो इनकी जो reaction होगी बेसिकली बच्चों वो सारी डिफरेंट होगी, क्योंकि इसके अंदर जो कैटलिस्ट है वो डिफरेंट यूज करेंगे। तो सबसे पहले हमने क्या लिया, इथेनॉल। इथेनॉल के अंदर हमने जब HCl डाला तो किसकी प्रेजेंस में डालना है, anhydrous basically ZnCl2 की प्रेजेंस में। तो हमारे पास जो प्रिपरेशन बन के आएगी हेलो एल्केन की C S three C H two C L, क्योंकि जो Cl है OH को रिप्लेस करेगा और इधर से OH और इधर से H, तो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। अब ये याद रखना है आपने कि HCl के साथ जब reaction करते हैं तो कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होगी, वो कैटलिस्ट कौन सा होगा, एनहाइड्रस ZnCl2। यदि हम सेकेंड रिएक्शंस की बात करते हैं बेसिकली बच्चों, यदि हमने HBr बनाना है तो HBr बनाने के लिए हमने स्पेशल यूज करना पड़ेगा NaBr plus H two S O four कि sodium bromide plus sulphuric acid. तो हमारे पास यहाँ से HBr निकलेगा, HBr plus sodium, यहाँ से एक हाइड्रोजन और सल्फेट, तो सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट की फॉर्मेशन आएगी। अब इस केस में हमने यहाँ पर लिया मिथेनॉल, मिथेनॉल में हमने डाल दिया sodium bromide plus sulphuric acid, तो हमारे पास सी एस थ्री बी आर बनेगा। सो दिस इज ए, हमारे पास मिथाइल ब्रोमाइड बन गया, प्लस वाटर निकलेगा, प्लस हमारे पास सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट। तो ये ध्यान रखना आपने कि किस reaction किसके अकॉर्डिंग होती है, यही आपने लर्न करनी है अपने फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए, क्योंकि ये प्रिपरेशन कन्वर्जन सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। नेक्स्ट हमारे पास यदि आप HI के साथ reaction करना चाहते हैं तो एच आई के साथ reaction करने के लिए आपने कोई भी कैटलिस्ट यूज नहीं करना, बट इस reaction के लिए H three P O four use करना पड़ेगा प्लस सोडियम आयोडाइड। तो हमारे पास इधर से एच और इधर से आई, एच आई निकलेगा प्लस एन ए और उसके बाद एच टू और हमारे पास पी ओ फोर। तो यहाँ पर फर्दर हमने क्या ले लिया, मिथेनॉल, इथेनॉल कुछ भी ले सकते हैं आप। तो इसके अंदर आपने क्या डाल दिया, H three P O four plus sodium iodide. तो हमारे पास यहाँ से किसकी फॉर्मेशन आ गई, मिथाइल आयोडाइड की। उसके बावजूद वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा बेसिकली बच्चों, और प्लस क्या निकल जाएगा, सोडियम हाइड्रोजन, और ये हमारे पास पी ओ फोर। तो ये हमारे पास तीन reaction है basically using of a hydrogen halide, जिसमें हम एच एक्स यूज करते हैं। बस एच सी एल के साथ तो सिर्फ कैटलिस्ट यूज करना है और बाकी इन सब के साथ आपने ये स्पेशल reaction यूज करनी है, ये एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो थर्ड reaction रहेगी basically using of a phosphorus trihalide. अब फॉस्फोरस ट्राई हैलाइड के लिए हमने पी एक्स थ्री लिया। पी एक्स थ्री के अंदर एक्स हमारे पास कोई भी क्लोरो, ब्रोमो और या फिर आयोडो। अब इसके अंदर फर्दर हमने इथेनॉल ले लिया बच्चों थ्री मॉलिक्यूल के रूप में, three C H three C H two O H plus क्या डाल दिया इसके अंदर पी सी एल थ्री। अब इस केस में सी एल ओ एच को रिप्लेस करेगा तो हमारे पास क्या बन गया थ्री सी एच थ्री यहाँ पर देखिए और सी एच टू और सी एल प्लस क्या निकलेगा एच थ्री पी ओ थ्री। तो ये reaction को आपने लर्न कर लेना अच्छी तरह से। इथेनॉल लेके चले तो हमारे पास क्या बन के आया, इथाइल क्लोराइड। अब जब हम reaction करते हैं पी बी पी हमारे पास पी बी आर थ्री के साथ, अब ये हमारे पास क्या, this is a tri bromide phosphorus. अब इसके अंदर हमने क्या यूज करना पड़ेगा, कैटलिस्ट यूज करना पड़ेगा बेसिकली बच्चों red phosphorus plus P R two. अब इस केस में तब reaction होगी, अदरवाइज विदाउट कैटलिस्ट ये reaction अकर नहीं होती कभी। आप इस reaction के अकॉर्डिंग इसको भी डन कर दें, बस इतना याद रखना इसके अंदर आपने रेड फॉस्फोरस यूज करना है। तो हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ पर, this is a bromo ethane की फॉर्मेशन प्लस क्या निकलेगा एच थ्री पी ओ थ्री। ऐसे ही यदि हम पी आई के साथ reaction करना चाहते हैं तो इसके अंदर भी आपने क्या डालना पड़ेगा, red phosphorus plus I two. तो हमारे पास इथेनॉल से कन्वर्ट किसके अंदर हो जाएगा, ये बेसिकली इथाइल ब्रोमाइड के अंदर प्लस क्या निकलेगा एच थ्री पी ओ थ्री। तो ये हमारे पास using of a phosphorus trihalide, जब हम पी एक्स थ्री लेते हैं तो यहाँ पर तो डायरेक्ट reaction हो रही है, बट इस दोनों के अंदर हमने क्या यूज़ किया, कैटलिस्ट यूज़ किया। अब ये क्वेश्चन बनता है बच्चों कि हमने इन दोनों के अंदर कैटलिस्ट क्यों यूज़ किया, कि P B R three and P I three से अनस्टेबल, ये अनस्टेबल होते हैं, so they are can prepared in a situ. अब सिटू क्या होता है बेसिकली जो reaction मिक्सचर जो प्रोड्यूस होता है reaction के इन बिटवीन, तो बाय यूजिंग उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, red phosphorus with B R two और रेड फॉस्फोरस विद आई टू। तो ये आपने याद रखना है इसके अंदर। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रिपरेशन रहेगी बेसिकली बच्चों using of a phosphorus pentahalide P C L five. अब इस केस में हमने इथेनॉल लिया C S three C S two O H plus P C L five.
अब इसमें सी एल इसको रिप्लेस करेगा ओ एच को, तो हमारे पास क्या बनेगा, C S three C S two C L, ethyl chloride plus क्या निकलेगा, पी यहाँ से ओ इधर से, और यहाँ से थ्री सी एल निकल जाएंगे, P O C L three plus यहाँ एक एच बचा और एक इधर सी एल, तो एच सी एल निकल गया बाई प्रोडक्ट के रूप में। तो ये हमारे पास reaction रहेगी using of a phosphorus pentahalide. जो हमारे पास फिफ्थ है बेसिकली बच्चों, जो प्रिपरेशन ऑफ ए हेलोअल्केन है फ्रॉम ए हाइड्रोकार्बन। अब हाइड्रोकार्बन के लिए जो ये reaction आपको अभी कराने जा रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड एग्जाम्स में पूछ ली गई है कि from alkane by a free radical halogenation. अब जहां पर फ्री रेडिकल की बात होती है, हेलोजिनेशन की बात होती है, तो वो सनलाइट की प्रेजेंस में होगी, अल्ट्रावायलेट लाइट लिखो या एच न्यू लिखो। अब यहाँ पर बेसिकली क्लोरिनेशन कर सकते हैं या फिर ब्रोमिनेशन। तो हमारे पास हमने क्या लिया, ब्यूटेन लिया, बट इस reaction के अंदर ये याद रखना आपने वेरियस मिक्सचर बनते हैं। तो एक बार Cl बेसिकली बच्चों इस कार्बन के साथ अटैच होगा और एक बार Cl अंदर वाले कार्बन के साथ अटैच होगा। तो हमारे पास जो फॉर्मेशन बनेगी C S three C S two C S two C H two, यहाँ से हाइड्रोजन निकला एक और इधर से C L, H C L बाहर निकला और यहाँ पर सी एल अटैच हो गया। सेकंड केस में आपने सी एल को कहाँ पर अटैच करा दिया, अंदर वाले कार्बन पे, तो इसमें वेरियस प्रोडक्ट बनते हैं, ये याद रखना आपने फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास ये प्रिपरेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार बोर्ड एग्जाम्स में कंप्लीट करनी आती है। C S three C H double bond C H two, तो ये हमारे पास this is a propene plus B R two डाला in the presence of a ultraviolet light, इसको जैसे ही हीट किया। अब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स क्या करते हैं, बी आर को यहाँ पर अटैच कर देते हैं, बट आपने यहाँ पर अटैच नहीं करना। बेसिकली बच्चों आपने बी आर को इस मिथाइल ग्रुप के साथ अटैच करना है, यहाँ से एक एच निकलेगा और B R, H B R as a by product निकलेगा और बी आर कहाँ पर अटैच हो जाएगा, इस सी के साथ। तो हमने यहाँ पर लिखा B R C H two C H double bond C H two, तो ये double bond as it is ही रहेगा। तो ये reaction भी आपने बहुत अच्छी तरह से लर्न कर लेनी है। नेक्स्ट हमारे पास जो reaction रहेगी बेसिकली बच्चों फ्रॉम एल्कीन। अब एल्कीन के अंदर addition of a H X की बात कर रहे हैं, एच एक्स को ऐड करेंगे किसके अंदर, एल्कीन के अंदर। तो एल्कीन हमने क्या लिया, C H two double bond C H two, इसके अंदर हमने एच बी आर डाल दिया। तो अब इस केस में बेसिकली बच्चों हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, बी आर के ऊपर पार्शियल नेगेटिव। तो किसको किसी के साथ अटैच कर लो, क्योंकि ये दो ही कार्बन है, तो हमारे पास क्या बन के आएगी, इसमें स्ट्रेट चेन बन के आएगी C S three C S two और बी आर। तो this is a bromo ethane. अब यहाँ पर दो कंडीशन आ जाती है हमारे पास, मार्कोनिक रूल और एंटी मार्कोनिक रूल। अब मार्कोनिक और एंटी मार्कोनिक भी आपने समझना है क्योंकि ये कन्वर्जन reaction के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अब हमने यहाँ पर प्रोपेन लिया basically C S three C H double bond C H two plus H B R, hydrogen के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव और बी आर के ऊपर पार्शियल नेगेटिव। अब जो मार्कोनिक की डेफिनेशन वो क्या कहती है कि जो नेगेटिव पार्ट है attach with a less number of a hydrogen in a unsaturated carbon, the positive part attach with a more number of a hydrogen in a unsaturated compound. तो ये डेफिनेशन जो मैंने अभी बोली अब जो नेगेटिव पार्ट किस पे जाएगा, लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन जहां पर अनसैचुरेटेड मतलब डबल बॉन्ड है, और जो पॉजिटिव पार्ट है वो कहाँ पर जाएगा, मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन के ऊपर। तो हमारे पास फॉर्मेशन किसकी आ जाएगी बच्चों, फिर C H three C H, C H के साथ क्या अटैच हो गया, बी आर, और यहाँ से डबल बॉन्ड की क्लीवेज होगी तो यहाँ पर ये सी एच थ्री बन गया। तो मार्कोनिक रूल के अंदर हमेशा ब्रांच बनती है, तो ये हमारे पास ब्रांच बनके तैयार हो गई। आई यू पी ए सी क्या करोगे, वन टू थ्री, तो टू पे ब्रोमो और this is a propane. Next हमारे पास है एंटी मार्कोनिक रूल, या इसका दूसरा नाम क्या है, परोक्साइड इफेक्ट या फिर कार्स इफेक्ट। तो इसकी ये तीन नेम है। अब सेम हमने प्रोपेन लिया, वही एच बी आर लिया बेसिकली बच्चों, और जो ये reaction होती है ना ये परऑक्साइड की प्रेजेंस में होती है, इतना याद रखना आपने, और इसके अंदर स्ट्रेट चेन बनती है। तो ये बिल्कुल इसके अपोजिट है। तो यहाँ पर जो नेगेटिव पार्ट कहाँ पर जाएगा, more number of a hydrogen in a unsaturated carbon, कि जो पॉजिटिव पार्ट है वो कहाँ पर जाएगा, less number of a hydrogen के ऊपर जहाँ पर अनसैचुरेटेड कार्बन। तो हमारे पास फॉर्मेशन किसकी आएगी, स्ट्रेट चेन की, C H three, C H two, C H two और बी आर. तो अब प्रोपीन से किस में कन्वर्ट कर दिया हमने, this is a bromopropane के अंदर। तो ये आपने बहुत अच्छे तरीके से लर्न करना है क्योंकि एग्जाम के लिए काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास है एडिशन ऑफ ए हैलोजन। तो ये reaction भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेसिकली बच्चों। हमने क्या लिया यहाँ पर, प्रोपेन। तो प्रोपेन का formula C H three C H double bond C H two plus B R two डाला, बट यहाँ पर जो कैटलिस्ट है वो बेसिकली चेंज हो गया सी सी एल फोर। अब इस केस में जो हमारे पास जो फॉर्मेशन बनती है, जब बच्चों कैटलिस्ट ये होता है तो विसिनल डाई हैलाइड की फॉर्मेशन आएगी। तो बी आर कहाँ पर अटैच होगा, अनसैचुरेटेड कार्बन पे। एक बी आर यहाँ पर अटैच होगा और एक बी आर यहाँ पर अटैच होगा, तो डबल बॉन्ड की क्लीवेज होगी। तो हमारे पास क्या बन गया, C H three C H के नीचे B R single bond C H two और बी आर. तो इसको हम क्या बोलते हैं, विसिनल डाई हैलाइड। और यहीं पर डेफिनेशन बन जाती है हमारे पास, विसिनल डाई हैलाइड क्या होता है कि जो हमारे पास same halogen atom attach with a different carbon atom, this is called is a vicinal dihalide. इसको हम विसिनल डाई हैलाइड कहते हैं। तो ये reaction भी आपने प्रिपेयर, प्रिपेयर करनी है अपने फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रिपरेशन है Haloalkane की, कि halogen exchange. Halogen exchange basically दो ही reaction के अंदर होता है बच्चों। पहला हमारे पास फिंकलस्टीन reaction, सेकंड रहेगी हमारे पास स्वार्ट्स reaction, और दोनों ही name reaction बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है इस चैप्टर के अंदर। तो जो हमारे पास फिंकलस्टीन reaction है पहले वो देखिए। तो हमने यहाँ पर एल्काइल हैलाइड लिया C S three C L. यहाँ पर आपने मिथाइल क्लोराइड ले रखा है, इथाइल क्लोराइड भी ले सकते हैं, ब्यूटाइल क्लोराइड भी ले सकते हैं, प्रोपाइल क्लोराइड भी। अब जो इसकी reaction की पहचान है बेसिकली बच्चों, इसमें क्या डालते हैं, sodium iodide in the presence of a dry acetone. सिर्फ ओनली हैलोजन एक्सचेंज होंगे। आई किसको रिप्लेस करेगा यहाँ से, सी एल को, और सी एल किसके साथ आएगा, एन ए के साथ। तो हमारे पास सी एच थ्री आई आ जाएगा, this is a methyl iodide plus क्या निकलेगा, एन ए सी एल। तो इस reaction को हम क्या बोलते हैं, फिंकलस्टीन reaction कहते हैं। ये बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। नेक्स्ट जो हमारे पास reaction रहेगी बेसिकली बच्चों, स्वार्ट्स reaction. जो स्वार्ट्स reaction है ये, ये हमारे पास ओनली फोर मेटेलिक फ्लोराइड के साथ ही reaction होती है। पहला हमारे पास ए जी F, second हमारे पास H G two F two और थर्ड हमारे पास सी ओ एफ टू और फोर्थ हमारे पास एस बी एफ थ्री। अब इस केस में हम किसी के साथ भी कोई भी reaction कर सकते हैं। हमने यहाँ पर क्या लिया, मिथाइल ब्रोमाइड ले लिया C S three B R, plus इसमें हमने क्या डाल दिया, सिल्वर फ्लोराइड डाल दिया जिसको हम ए जी एफ कहते हैं। तो इसमें भी हैलोजन एक्सचेंज होंगे, तो एफ किसको रिप्लेस करेगा, बी आर को। तो सी एस थ्री के साथ एफ आ जाएगा प्लस ए जी के साथ क्या निकलेगा हमारे पास, बी आर निकलेगा। तो दिस इज ए फ्लोरोमीथेन की फॉर्मेशन आ जाएगी। तो ये हमारे पास फर्स्ट reaction थी जिसको हम फिंकलस्टीन reaction कहते हैं। सेकंड हमारे पास कौन सी थी, स्वार्ट्स reaction. दोनों ही आपने प्रिपेयर करनी है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास है प्रिपरेशन ऑफ ए Haloarenes, और Haloarenes की प्रिपरेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहला टॉपिक हमारे पास NCERT NICHOD के अकॉर्डिंग क्या रहेगा, from a hydrocarbon by electrophilic substitution reaction. अब इस केस में हमने बच्चों क्या लेके चलना है, टोलिन ले लिया। टोलिन क्या होता है, बेंजीन के ऊपर सी एस थ्री, इसको हम मिथाइल बेंजीन भी कहते हैं। अब टोलिन के अंदर हमने सी एल टू डाला, क्योंकि अब सी एल टू किसकी प्रेजेंस में डालना है आपने, anhydrous A L C L three ले लीजिए या फिर एनहाइड्रस F E C L three जिसको हम लुईस एसिड कैटलिस्ट कहते हैं। अब इसके अंदर यदि हम सी एल टू को ब्रेक करें तो सी एल प्लस क्या निकलता है, सी एल। अब इस केस में जो सी एल पॉजिटिव होगा वो हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल होगा, तो इलेक्ट्रोफाइल की पोजीशन एक बार कहाँ पर जाएगी, ऑर्थो पोजीशन पर, और एक बार कहाँ पर जाएगी, पैरा पोजीशन पे। तो हमारे पास जो सी एल की पोजीशन आई बच्चों, एक बार ऑर्थो पे आई और एक बार कहाँ पर आई, पैरा पे। और जो पैरा वाला होता है हमारे पास, this is a major product. अब इसका जो नामकरण करना है आपने वो क्या रहेगा, दिस इज ए पैरा पे हमारे पास, या फिर वन टू थ्री फोर, फोर पे क्लोरो, और ये हमारे पास क्या बन गया, टोलिन। ये हमारे पास ऑर्थोक्लोरोटोलिन जो माइनर प्रोडक्ट बनेगा। तो इस reaction को लर्न कर लेना है। और यदि इस reaction में ये पूछ लिया जाए कि इलेक्ट्रोफाइल क्या था, तो इलेक्ट्रोफाइल हमारे पास सी एल पॉजिटिव था। उसके बाद नेक्स्ट reaction हमारे पास ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बेंजीन कन्वर्ट इनटू आयोडोबेंजीन। अब जो बेंजीन आपने लिया इसके अंदर आपने क्या डाला, सिर्फ जस्ट ओनली आयोडीन। तो ये reaction हमारे पास रिवर्सेबल reaction है। तो आयोडीन किसके साथ अटैच होगा यहाँ पर, इस बेंजीन के साथ। तो आयोडोबेंजीन निकलेगा प्लस इधर से एच और इधर से आई, तो एच आई की फॉर्मेशन बाहर निकल जाएगी एज ए बाय प्रोडक्ट। अब ये reaction बेसिकली बच्चों रिवर्सेबल है, क्यों है, क्योंकि जो एच आई है this is a strong reducing agent, ये आपने याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। नेक्स्ट जो हमारे पास है प्रिपरेशन, बेसिकली बच्चों preparation of a haloarenes from a diazonium salt, जिसको हम डाइजोटाइजेशन reaction भी कहते हैं, ये name Reaction है। तो एनालिन आपने लिया बेंजीन के ऊपर एन एच टू, इसको हम बेंजे अमाइन भी कहते हैं। तो इसमें आपने क्या डाला, sodium nitrite plus H C L. Temperature क्या रहेगा, जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस, जिसको हम टू सेवेंटी थ्री से टू सेवेंटी एट केल्विन कहते हैं। तो डायरेक्ट पोजीशन हमारे पास क्या बनेगी, डाइजोनियम साल्ट। डाइजोनियम वैसे क्या होता है पहले ये मैं आपको बता देता हूँ। एन टू को हम डाइजोनियम कहते हैं। यदि सी एल लग जाए तो ये क्लोराइड बन जाएगा, और यदि बेंजीन लग गया तो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बन जाएगा। तो ये हमारे पास स्टेबल कंपाउंड है due to the form of a resonance. अब प्लस क्या निकलेगा, N A C L plus water molecule. तो इस reaction को हम डाइजोटाइजेशन reaction कहते हैं। तो इसको अच्छी तरह से आपने लर्न कर लेना है। और बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की काफ़ी आगे reaction है बेसिकली बच्चों, सैंडमेयर reaction, गैटरमैन reaction, बाल सिचमैन Reaction. तो इसके ऊपर काफ़ी रिएक्शंस प्रिपेयर होती हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास जो रिएक्शंस रहेगी वो रहेगी सैंडमेयर Reaction. अब सैंडमेयर Reaction के अंदर यदि हम बात करें बच्चों, कई बार कन्वर्जन पूछ ली जाती है, एनालिन कन्वर्ट इनटू ब्रोमोबेंजीन। अब सबसे पहले फर्स्ट स्टेप तो आप ये करोगे, सेकंड स्टेप में आपने जो सैंडमेयर Reaction में करना है वो क्या डालना है आपने, C U two B R two plus H B R. यदि ये डालोगे तो हमारे पास ब्रोमोबेंजीन प्लस क्या निकलेगा, एन टू। यदि आप C U two C L two plus H C L डालोगे तो हमारे पास क्या निकलेगा, क्लोरोबेंजीन। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट Reaction है, डायरेक्ट भी आप इसको कर सकते हो, एनालिन कन्वर्ट इनटू ब्रोमोबेंजीन कर सकते हो, एनालिन कन्वर्ट इनटू क्लोरोबेंजीन भी कर सकते हो। तो यहाँ पर बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड लिया, ये डाल के हमारे पास ब्रोमोबेंजीन प्लस क्या बना, क्लोरोबेंजीन प्लस क्या निकला इसके अंदर as a by product N two निकल के आया। तो ये Reaction भी आपने पेपर के लिए बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करनी है। नेक्स्ट हमारे पास जो Reaction रहेगी बेसिकली बच्चों, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के अंदर आपने पोटासियम आयोडाइड डालना है। अब पोटासियम आयोडाइड का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, के आई। अब जो के आई डालते हैं जैसे ही तो हमारे पास आयोडोबेंजीन बनेगा प्लस क्या निकलेगा, एन टू निकल जाएगा बाहर, प्लस क्या निकलेगा, के सी एल। तो ये Reaction भी आपने तैयार करनी है। कैसे तैयार करोगे, एनालिन कन्वर्ट इनटू आयोडोबेंजीन। अब इसमें सबसे पहला स्टेप तो आपने डाइजोटाइजेशन कर देना है, सेकंड स्टेप में आपने के आई डाल देना, तो हमारे पास क्या बनेगा, आयोडोबेंजीन बनके तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो Reaction रहेगी बेसिकली बच्चों, ये भी name Reaction है, गैटरमैन Reaction. अब गैटरमैन ने फर्दर सैंडमियर को मॉडिफाइड किया। अब गैटरमैन बेसिकली क्या लेके चल रहा है, only copper powder plus H C L लेके चल रहा है, बाकी reaction same as it is है। उसने वहां पर सी यू टू और सी एल टू लिया था, यहाँ पर इसने जस्ट ओनली क्या लिया, कॉपर पाउडर, फर्दर इसको मॉडिफाइड कर दिया गया। तो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के अंदर क्या डाला आपने, कॉपर प्लस एच सी एल डाला, तो हमारे पास क्या बन गया, क्लोरोबेंजीन प्लस बाई प्रोडक्ट हमारे पास क्या निकलेगा, एन टू निकलेगा। ऐसी यदि हम copper powder plus H B R डालते हैं तो बच्चों हमारे पास क्या निकलेगा, ब्रोमोबेंजीन, कि बेंजीन के ऊपर बी आर प्लस क्या निकल गया, एन टू। तो ये हमारे पास रहेगी गैटरमैन Reaction, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सैंडमियर को फर्दर मॉडिफाइड किया किसने, गैटरमैन ने। उसके बाद जो नेक्स्ट Reaction आती है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो प्रिपरेशन ऑफ ए Haloarenes की Reaction है, जिसको हम बोलते हैं बाल सिचमैन Reaction. अब बाल सिचमैन Reaction हमारे पास बेसिकली बच्चों बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड लिया, इसके अंदर हमने क्या डाला, एच बी एफ फोर, जिसको हम क्या बोलते हैं, फ्लोरोबोरिक एसिड। जैसे ही हम इसको हीट करेंगे तो हमारे पास बेंजीन के ऊपर एन ट्रिपल बॉन्ड एन तो एज इट इज रहेगा, यहाँ से एच और इधर से सी एल बाहर निकलेगा और बी एफ फोर इसके साथ अटैच हो जाएगा नेगेटिव फॉर्म के रूप में। जैसे इसको स्ट्रॉन्गली हीट करते हैं तो इसमें से हमारे पास क्या बनेगा, फ्लोरोबेंजीन बन के तैयार हो जाएगा, बेंजीन के ऊपर एफ प्लस क्या निकलेगा, बी एफ थ्री बाहर निकल जाएगा प्लस एन टू। तो इसको हम बोलते हैं बाल सिचमैन Reaction, जो आपके पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि ये सारी प्रिपरेशन जो Reaction प्रिपरेशन के बीच में आती name Reactions रहती हैं और इन्हीं के बेस पे कन्वर्जन और कंप्लीशन पूछी जाती है एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा इसके अंदर टॉपिक Chemical reaction of a haloalkane. अब हम जो केमिकल reaction करेंगे सबसे पहले Haloalkane की, सेकंड हम करेंगे chemical reaction of a Haloarenes, जिसको हम न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction के रूप में लेके चलेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction क्या होती है कि जो न्यूक्लियोफाइल होते हैं बेसिकली बच्चों उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, तो नेगेटिव चार्ज होने की वजह से वो जो किस पे अटैक करेंगे, सेंट्रल कार्बन एटम जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो वहाँ से दूसरे ग्रुप को यहाँ से लीव करा देंगे। तो जो न्यूक्लियोफाइल है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो किस पे अटैक किया इसने, पार्शियल पॉजिटिव वाले कार्बन के ऊपर। तो यहाँ से जो एक्स है this is a leaving group, ये फर्दर बाहर निकल गया। तो जो ये न्यूक्लियोफाइल है किसके साथ अटैच हो गया यहाँ पर, ये कार्बन के साथ, ये हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा और एक्स हमारे पास क्या रहेगा यहाँ पर, लिविंग ग्रुप। अब जो पहली reaction है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction की जो एग्जाम्स में पूछी जाती है, reaction विद NaOH या फिर QH। अब सबसे पहले हमने NaOH aqueous ले लिया, यहाँ पर आप अपनी मर्जी से ले सकते हो, क्लोरोमीथेन ले रखा है मैंने यहाँ पर बच्चों, आप इसको यहाँ पर आप क्लोरोइथेन भी ले सकते हो, उसके बावजूद क्लोरोप्रोपेन भी ले सकते हो। अब इस केस में NaOH आपने डाला तो OH किसको रिप्लेस करेगा, Cl को। तो यहाँ से NaCl as a by product निकलेगा, तो हमारे पास CH3OH बन जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, मिथेनॉल। तो यहाँ पर जो OH है दिस इज ए न्यूक्लियोफाइल, इसने अटैक किया किसके ऊपर, ये हमारे पास कार्बोकैटायन के ऊपर, मिथाइल ग्रुप के ऊपर। तो हमारे पास बन गया methanol plus NaCl। Next reaction हमारे पास है reaction विद वाटर मॉलिक्यूल। अब वाटर को भी हमने ब्रेक करके लिखा है HOH के रूप में, तो हमने लिए यहाँ पर methyl chloride plus water molecule. अब यहाँ से बेसिकली बच्चों OH किसको रिप्लेस करेगा, Cl को, तो यहाँ पर CH3OH बन जाएगा प्लस इधर से H और इधर से Cl, HCl बाहर निकलेगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, this is a methyl alcohol या फिर मिथेनॉल। नेक्स्ट हमारे पास जो reaction रहेगी बेसिकली बच्चों reaction विद एल्कोक्साइड आयंस। अब एल्कोक्साइड आयंस होते क्या हैं, R O negative N A positive, इसको हम एल्कोक्साइड बोलते हैं। और इसको हमने बेसिकली CH3 ग्रुप ले लिया, तो हमारे पास क्या बन गया, ये सोडियम मिथोक्साइड, ये हमारे पास सोडियम मिथोक्साइड रहेगा। तो हमने मिथाइल क्लोराइड के साथ reaction की, तो इधर से Na पॉजिटिव वाला और इधर से Cl नेगेटिव वाला बाहर निकलेगा एज ए बाय प्रोडक्ट, तो हमारे पास CH3O CH3 निकल जाएगा प्लस NaCl। अब ये जो ग्रुप हमारे पास बन गया है बच्चों बेसिकली ROR ग्रुप, जिसको हम ईथर ग्रुप कहते हैं, सिमेट्रिकल फॉर्म में है, तो ये हमारे पास बनेगा डाई मिथाइल ईथर या फिर मिथोक्सी मिथेन इसका नाम रहेगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है reaction आपके लिए। नेक्स्ट जो हमारे पास है nucleophilic substitution reaction, reaction with ammonia. अब हमारे पास हमने क्या ले लिया यहाँ पर, मिथाइल ब्रोमाइड, इसमें अमोनिया डाला बच्चों यहाँ से, तो यहाँ से H, इधर से H और Br बाहर निकलेगा और NH2 ग्रुप अटैच हो जाएगा किसके साथ, CH3 के साथ। तो CH3 NH2 this is a primary amine plus HBr।
फर्दर हमने यहीं पर प्राइमरी अमाइन लिया, इसमें फिर क्या डाल दिया, अल्काइल ब्रोमाइड डाल दिया, मतलब मिथाइल ब्रोमाइड। तो यहाँ से बेसिकली बच्चों फिर क्या होगा हमारे पास, इधर से H निकलेगा और इधर से Br, तो मिथाइल ग्रुप टू टाइम्स हो गया यहाँ पर, तो सी एच थ्री का ट्वाइस कर दिया और इधर क्या बचा, only N H plus H B R बाहर निकल गया, तो ये हमारे पास सेकेंडरी अमाइन की फॉर्मेशन आ गई। फर्दर हमने ये सेकेंडरी अमाइन लिया, फिर इसमें हमने क्या डाल दिया, मिथाइल ब्रोमाइड, तो यहाँ से सी एच थ्री का थ्राइस हुआ और इधर ओनली जस्ट क्या बच गया, N plus H B R बाहर निकल गया, तो ये हमारे पास क्या आ गई, टर्सरी अमाइन की फॉर्मेशन आ गई। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट reaction रहने वाली है आपके एग्जाम के लिए। तो नेक्स्ट हमारे पास जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction है बच्चों, जो टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम के लिए, वो है reaction विद सोडियम साइनाइड या reaction विद पोटासियम साइनाइड, जिसको हम एन ए सी एन और के सी एन कहते हैं। अब ये बेसिकली दोनों के दोनों आयनिक नेचर के अंदर होते हैं। आयनिक का मतलब क्या है, Na के ऊपर चार्ज पॉजिटिव, C के ऊपर charge negative, triple bond N के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्योंकि यहाँ पर दो ही न्यूक्लियोफाइल साइट है, कोई भी बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर सकता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और किसकी फॉर्मेशन देंगे बेसिकली बच्चों, ये साइनाइड की फॉर्मेशन देंगे। अब इसकी जो reaction हमारे पास रहेगी वो देखिए, हमने लिए यहाँ पर C S three C L plus N A C N. अब ये हमारे पास है सोडियम साइनाइड, हम यहाँ पर के सी एन भी ले सकते हैं, बेसिकली बच्चों सेम प्रोडक्ट बनेगा। तो यहाँ से एन ए और इधर से सी एल बाहर निकलेगा, तो हमारे पास C S three C single bond के रूप में और ट्रिपल बॉन्ड एन, और ये हमारे पास बन गया इथेन नाइट्राइल, या इसको हम बोल दे देंगे बेसिकली मिथाइल साइनाइड। तो ये हमारे पास आयनिक नेचर का आया। आयनिक नेचर का मैंने अभी आपको जस्ट बताया। नेक्स्ट हमारे पास है reaction विद AgCN, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। AgCN जो होता है बेसिकली बच्चों वो कोवलेंट नेचर का होता है, क्योंकि इसके अंदर ओनली वन क्या है, न्यूक्लियोफाइल साइट है, जो एक ही साइट बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेगी। तो हमने यहाँ पर क्या लिया, C S three C L plus A G C N. अब इस केस में ये आइसोसाइनाइड बनाएगा या फिर आइसोनाइट्राइल बनाएगा, ये याद रखना आपने जो कोवलेंट नेचर वाला है। तो सी एस थ्री के साथ एन ए बॉन्ड बनाया, N triple bond C, this is a methyl isocyanide, इसको हम क्या बोलेंगे, मिथाइल, और ये हमारे पास आइसोसाइनाइड, या फिर हमारे पास ये मिथाइल या फिर इसको आइसोनाइट्राइल भी कह सकते हैं, प्लस क्या निकलेगा, A G C L as a by product. Next जो हमारे पास reaction है reaction विद पोटासियम नाइट्राइट, ये वाली भी टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम के लिए। अब जो पोटासियम नाइट्राइट है इसको हम कैसे लिखते हैं, के एन ओ टू है। अब यहाँ से के पॉजिटिव ओ नेगेटिव, उसके बावजूद सिंगल बॉन्ड एन के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन और डबल बॉन्ड ऑफ ऑक्सीजन। अब इसकी जो हमने यहाँ पर लिया मिथाइल क्लोराइड, इसमें के एन ओ टू डाला तो हमारे पास बेसिकली बच्चों जो मैंने यहाँ पर ये लिखा है ना, तो ये ऑक्सीजन बॉन्ड फॉर्मेशन बनाएगा किसके साथ, मिथाइल के साथ। तो सी एस थ्री ओ और एन डबल बॉन्ड ओ, तो मिथाइल ये हमारे पास क्या बन गया, नाइट्राइट, प्लस क्या निकल गया इधर से के और इधर से सी एल। तो ये reaction भी आपने लर्न करनी है आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास जो reaction है बेसिकली बच्चों न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction की reaction with a silver nitrite. Silver nitrite का फॉर्मूला क्या होता है, ए जी एन ओ टू। अब इसका जो रेजोनेंस मैंने यहाँ पर लिख रखा है A G O single bond N के ऊपर lone pair of electron double bond oxygen.
अब इस केस में AgCl बाहर निकलेगा और NO2 directly attach हो जाएगा, क्योंकि ये बेसिकली किस फॉर्म में है, कोवलेंट नेचर में है। ये वाला जो आपके ऊपर ने किया आपने, ये हमारे पास किस नेचर में था, this is a ionic nature के अंदर, ये आपने लर्न करके रखनी है। तो इसमें क्या बनेगा हमारे पास, नाइट्रोमीथेन प्लस AgCl। Next हमारे पास जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction है बेसिकली बच्चों, reaction with lithium aluminium hydride. Lithium के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, एल्यूमिनियम के ऊपर प्लस थ्री चार्ज, हाइड्रोजन के ऊपर माइनस वन चार्ज। अब यहाँ पर हमने मिथाइल क्लोराइड लिया, इसमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दिया, तो इधर से एक H इस मिथाइल ग्रुप के साथ जाएगा तो फोर सी एच फोर निकल गया, जिसको हम मिथेन कहते हैं। लिथियम के साथ क्लोराइड निकलेगा plus A L C L three निकल जाएगा इस reaction के अंदर। ये भी आपने अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेनी है। नेक्स्ट हमारे पास रहेगी बेसिकली बच्चों reaction विद ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पे काफ़ी रिएक्शंस आती हैं, तो आज मैं ये सारे ग्रिग्नार्ड वाली कराऊंगा। तो वैसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता क्या है, आर एम जी एक्स, तो इसको हम एल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड बोलते हैं, तो वो आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और इस पे भी क्वेश्चन बनते हैं। जो क्वेश्चन बनते हुए मैं आपको पहले बता देता हूँ, ये पूछ लिया जाता है कि जो एल्काइल और मैग्नीशियम के बीच में जो बॉन्ड बनता है बेसिकली वो बच्चों वो कौन सा बॉन्ड बनता है, तो ये पोलर कोवलेंट बॉन्ड बनेगा। आपके एजर्सन रीजन के अंदर ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। यदि मैग्नीशियम और हैलाइड के बीच में जो बॉन्ड है वो बेसिकली वो पूछ लिया जाता है, वो बॉन्ड कौन सा बनेगा, हमारे पास आयनिक बॉन्ड बनेगा। अब आर हमारे पास एल्काइल ग्रुप जिसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज होता है, मैग्नीशियम के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव, एक्स के ऊपर नेगेटिव चार्ज। एक्स हमारे पास कोई भी क्लोरो और ब्रोमो हो सकता है बेसिकली। अब यहाँ पर हमने क्या लिया, मिथाइल क्लोराइड लिया, इसके अंदर हमने क्या डाल दिया, this is a methyl magnesium bromide. तो इधर से एम जी बी आर और इधर से सी एल बाहर निकलेगा, तो मिथाइल मिथाइल ग्रुप आपस में अटैच हो जाएंगे। तो मिथाइल क्लोराइड से हमारे पास जो फॉर्मेशन बन के आई वो किसकी बनी, इथेन की फॉर्मेशन बनी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास जो न्यूक्लियोफिलिक reaction है बेसिकली बच्चों, reaction विद सोडियम एल्केनाइड। अब इसके अंदर जो एल्केनाइड है वो आप देख लीजिए, वो क्या होता है कि C H triple bond C negative N A positive. तो ये सोडियम और ये हमारे पास क्या बन गया, ethanide. It is a very very important. और ये हमने क्या लिया, मिथाइल क्लोराइड। अब इधर से बेसिकली बच्चों सी एल और इधर से N A as a by product निकलेगा और सी एच थ्री के साथ सी और ट्रिपल बॉन्ड सी एच बाहर निकलेगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, प्रोपाइन। तो यहाँ से इसको आप देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction जो किसके लिए थी, हेलो एल्केन के लिए। नेक्स्ट हमारे पास जो केमिकल reaction है हेलो एल्केन की वो है बच्चों बीटा एलिमिनेशन reaction. अब इसको एलिमिनेशन reaction भी कहते हैं, बीटा एलिमिनेशन भी कहते हैं, और ये दूसरा नाम इसका डीहाइड्रोहैलोजिनेशन reaction भी है। अब इस केस में सबसे पहले देखिए बच्चों, हमने यहाँ पर लिखा C S three, C S two और C L, this is a chloro ethane बन गया। अब जहां पर फंक्शनल ग्रुप अटैच होता है उस कार्बन को हम क्या बोलते हैं, अल्फा। उसके नेक्स्ट वाला कार्बन क्या है, बीटा। अब इसकी प्रेजेंस जो होती है अल्कोहलिक क्यू एच के साथ या अल्कोहलिक एन ए ओ एच के साथ। अब इसमें से अल्फा से तो फंक्शनल ग्रुप जाएगा और बीटा से हाइड्रोजन जाएगा, और यहाँ पर अल्फा और बीटा के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो हमारे पास जो reaction बनेगी बेसिकली बच्चों, अल्फा से क्या निकला, सी एल, और बीटा से क्या निकला, हाइड्रोजन, तो दोनों में डबल बॉन्ड आ गया, तो C H two double bond C H two plus K इधर से सी एल, के सी एल बाहर निकला, इधर से ओ एच और इधर से एच, वो हमारे पास वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन आ गई। अब इसको हम बीटा एलिमिनेशन reaction कहते हैं। और इसी जैसी एक reaction है बेसिकली बच्चों जो आपको एग्जाम में कंफ्यूज करेगी, कई बार आ चुकी है। यदि अल्कोहलिक क्यू एच ना लेके एक्वस क्यू एच ले लें तो उस केस में बेसिकली बच्चों जो ओ एच है जस्ट ओनली रिप्लेस किसको करेगा, सी एल को, बस इथेनॉल की फॉर्मेशन देगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्या लिया, क्लोरो इथेन लेके चले आप, C H three C H two O H बन गया, इथेनॉल प्लस के सी एल निकला। क्योंकि एक्वस में था, एक्वस होने की वजह से जो इसका बेसिक स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज हो जाता है। ये यहाँ से बीटा कार्बन के अंदर से हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं कर सकता। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट reaction है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास है इसी के अंदर सेटजेफ रूल। अब सेटजेफ रूल जो है बेसिकली वो बीटा एलिमिनेशन के अकॉर्डिंग ही है। अब यहाँ पर हमने लिया C H three, C H two, C H और इसके नीचे सी एल और इधर हमारे पास है सी एच थ्री। अब अल्कोहलिक एन ओ एच करो, अल्कोहलिक क्यू एच कर सकते हो आप। ये हमारे पास अल्फा कार्बन रहेगा, इस वाले को बीटा मान लो एज you wish, या फिर इसको बीटा डैश मान लो, इस वाले को बीटा मान लो। अब एक बार अल्फा से तो सी एल फंक्शनल ग्रुप निकलेगा और बीटा से हाइड्रोजन, तो डबल बॉन्ड आ जाएगा। एक बार हम क्या करते हैं, अल्फा और बीटा डैश के साथ कर लेंगे ऐसे ही, क्योंकि जो सेटजेफ रूल है बेसिकली बच्चों ये हमें क्या बताता है, ओनली मेजर और माइनर प्रोडक्ट के बारे में बताएगा। जब हमने अल्फा और बीटा की बात की तो यहाँ से फंक्शनल ग्रुप निकाला, बीटा से हाइड्रोजन निकाली, डबल बॉन्ड आ गया, तो ये बन गया हमारे पास C H three C H, यहाँ पर सी एच रह गया, डबल बॉन्ड सी एच और ये सी एच थ्री, जिसका नाम क्या बनेगा, वन टू ब्यूट, और टू पे हमारे पास डबल बॉन्ड है तो ब्यूटीन बन गया। उसके बावजूद सेकंड हमारे पास जब हमने अल्फा और बीटा डैश से निकाला, अल्फा से तो हाइट, यहाँ से फंक्शनल ग्रुप, बीटा से हाइड्रोजन, तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, तो C H three C H two, उसके बाद सिंगल बॉन्ड सी एच और डबल बॉन्ड क्या आ जाएगा सी एच टू। अब ये हमारे पास बन गया ब्यूट वन इन। अब इस केस में जो हमारे पास मेजर और माइनर प्रोडक्ट का आपको कैसे पता लगेगा कि जो अनसैचुरेटेड कार्बन होते हैं जिसके अंदर क्या होंगे लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन, तो वो वाला मेजर प्रोडक्ट हो गया। यहाँ पर ओनली दो हाइड्रोजन है, but in case of a unsaturated में क्या है थ्री हाइड्रोजन है, तो ये हमारे पास क्या रहेगा माइनर प्रोडक्ट रहेगा। तो ये हमारे पास था सेटजेफ एलिमिनेशन रूल। नेक्स्ट हमारे पास है reaction विद मेटल। तो इस reaction में हम बात करेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमारे पास कौन सा है, यहाँ पर एल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड, जिसको हम आर एम जी एक्स कहते हैं। अब इस reaction में बेसिकली बच्चों हमने क्या लिया, ब्रोमोबेंजीन ले लिया। ब्रोमोबेंजीन के अंदर हमने कोई भी मेटल डाला, मेटल यहाँ से हमने मैग्नीशियम डाल दिया। तो मैग्नीशियम जब डालेंगे तो किसकी प्रेजेंस में reaction करोगे, ड्राई ईथर की। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, एम जी अटैच हो जाएगा बेंजीन के साथ, तो ये बन गया फिनाइल मैग्नीशियम ब्रो-, ब्रोमाइड। अब ये reaction हमारे पास काफ़ी स्पेशल reaction है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की। अब ये reaction देखिए, पहली हमारे पास कौन सी थी बेसिकली बच्चों, C S three M G B R लिया हमने, जिसको हम क्या बोलते हैं, मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड। इसमें एक टाइम तो हमने एन एच थ्री डाला अमोनिया, एक टाइम हमने क्या डाला, अलग अलग reaction है ये वाटर मॉलिक्यूल, इधर से हमने क्या डाल दिया इसके अंदर मिथेनॉल। अब जब हमने अमोनिया डाला तो यहाँ से एक एच किसके साथ जाएगा, सी एच थ्री के साथ, तो ये बन गया सी एच फोर। यहाँ पर सिर्फ क्या बच गया, M G B R as a by product और एन एच टू। तो ये हमारे पास मीथेन की फॉर्मेशन आएगी इस reaction के अंदर। यदि हमने इसमें वाटर मॉलिक्यूल डाला तो एच ओ एच में तोड़ते हैं तो एक एच मिथाइल के साथ जाएगा तो सी एच फोर बनेगा और ओ एच किसके साथ जाएगा, M G B R O H के साथ। ऐसे ही हमने मिथेनॉल लिया तो यहाँ पर बेसिकली बच्चों एक एच जो है ये वाला इसके साथ आएगा मिथाइल के साथ, तो ये मीथेन बन गया और बाकी ओ सी एच थ्री किसके साथ अटैच हो जाएगा, M G B R O C H three के साथ। तो ये reaction भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाली, इसको भी आपने बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट हमारे पास है name Reaction, इस चैप्टर की काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिसको हम बोलते हैं वुड्स reaction. अब वुड्स reaction में बेसिकली बच्चों ट्वाइस नंबर टू नंबर में लेके चलते हैं एल्काइल हैलाइड को, और टू टाइम ही इसके अंदर क्या डालना आपने, सोडियम। जो ये reaction होगी basically in the presence of a dry ether. तो मैंने जो एल्काइल हैलाइड है आर एक्स ऐसे लिखा और दो टाइम है ऐसे लिखा आर एक्स, ताकि मैं इसको ईजी ब्रेक कर सकूं। तो यहाँ पर टू एन ए डाला तो टू एन ए और एक्स टू टाइम्स ये बाहर निकला और आर आर आपस में बॉन्ड बन गए, जिसको हम क्या बोलते हैं, एल्केन। अब इसके अंदर reaction देखिए, मिथाइल ब्रोमाइड टू टाइम्स लेना है आपने, इसके अंदर क्या डाल दिया, टू एन ए। अब यहाँ पर मिथाइल ब्रोमाइड को भी मैंने डिवाइड करके लिखा ताकि आप इजी कर सको, टू एन ए और यहाँ से बी आर बाहर निकलेगा और C S three C S three आपस में अटैच हो जाएंगे, जिसको हम इथेन बोलते हैं। तो ये methyl bromide convert into ethane के रूप में एग्जाम्स में पूछ ली जाती है, जिसको हम वुड्स reaction कहते हैं, और ये ड्राई ईथर की प्रेजेंस में होती है। इसको आपने अच्छी तरह से लर्न करना है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा reaction ऑफ ए Haloarenes. तो reaction ऑफ ए Haloarenes के अंदर भी हम बात ही करेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction की, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो हमारे पास सबसे पहले है क्लोरोबेंजीन। अब क्लोरोबेंजीन के अंदर फर्स्ट स्टेप हमने क्या डाल दिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और टेम्परेचर दे दिया गया 623 केल्विन और प्रेशर हमारे पास 300 एटमॉस्फेरिक। यदि हम ये ओनली जस्ट डालते हैं, सिंगल स्टेप मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं किया, यदि ये डालते हैं तो हमारे पास इसमें जो पहला प्रोडक्ट बन के आता है बच्चों वो क्या बनेगा, सोडियम फिनोक्साइड, बेंजीन के ऊपर ओ एन ए चिपक जाएगा और एच सी एल बाहर निकलेगा। सेकेंड स्टेप में यदि हम एच पॉजिटिव डालते हैं तो हमारे पास डायरेक्टली क्या बन जाएगा, फिनॉल। या आप ऐसे कीजिए स्टेप वन और टू इकट्ठा कर सकते हैं, क्लोरोबेंजीन कन्वर्ट इनटू किसमें कन्वर्ट हो गया ये, फिनॉल के अंदर। इस प्रोसेस का नाम हमारे पास डोज प्रोसेस भी कहते हैं, ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। सेकेंड हमारे पास यहाँ पर बेसिकली बच्चों हमने क्या लिया, नाइट्रो ग्रुप लगा दिया कहाँ पर, पैरा पोजीशन पे। इसमें भी हमने सेम चीज़ वही डाल दी, एन ए एच टेम्परेचर थोड़ा सा कम कर दिया, four four three kelvin H positive. तो हमारे पास जो सी एल है ना वो किस में कन्वर्ट होगा, अल्कोहल ग्रुप के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस क्या निकल जाएगा, एन ए सी एल। नेक्स्ट हमारे पास अब नाइट्रो को हमने एक बार पैरा पे लिया था, बेसिकली बच्चों पैरा पे भी रखा और ऑर्थो पे भी लगा दिया।
सेम वही रिएक्टेंट हमने डाल दिया इसके अंदर NaOH फर्स्ट स्टेप के अंदर, टेम्परेचर six three six eight kelvin और एच पॉजिटिव। अब यहाँ से जो Cl है वो डायरेक्टली कन्वर्ट किसमें होगा, फिनोल के अंदर। तो ये हमारे पास फॉर्मेशन बन जाएगी। नेक्स्ट जो फोर्थ reaction है बेसिकली बच्चों ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंदर देखिए सबसे पहले हमने क्या लिया, नाइट्रो को कहाँ पर लगा दिया, टू फोर सिक्स के ऊपर, ठीक है ना। ये हमारे पास two four six tri nitro और ये हमारे पास क्लोरोबेंजीन रहेगा। अब इसके अंदर जब इसके अंदर वार्म वाटर डालते हैं तो वार्म वाटर डालने से हमारे पास Cl किस में रिप्लेस होगा, OH के अंदर। तो हमारे पास ये क्या बन के आ गया, this is a picric acid. काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट reaction आपके एग्जाम के लिए रहने वाली है। और इसका जो IUPAC नेम रहेगा वन टू, टू पे हमारे पास नाइट्रो, फोर पे नाइट्रो और सिक्स पे nitro. This is a two four six tri nitrophenol की फॉर्मेशन आ जाएंगी। तो ये हमारे पास थी reaction ऑफ ए Haloarenes. सिर्फ आपने इनको अच्छी तरह से लर्न करना है, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। पिक्रिक एसिड कैसे बना, क्या उसके अंदर डाला, ये आपने जस्ट ओनली लर्न ही करना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारे पास reaction स्टार्ट होती है बेसिकली बच्चों इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction. तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर ये पूछा जाता है कि इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, ये आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहली हमारे पास इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction हैलोजिनेशन। अब हमने क्लोरोबेंजीन लिया, उसके अंदर सी एल टू डाल दिया in the presence of a Lewis acid catalyst, जिसको हम anhydrous A L C H three ले सकते हैं। अब जो Cl है बेसिकली बच्चों, जो Cl Cl, अब ये Cl वाला पॉजिटिव रहेगा, एक Cl क्या रहेगा, नेगेटिव। जो Cl पॉजिटिव रहता है उसको हम इलेक्ट्रोफाइल बोलते हैं, जिसको हम क्लोरीनियम आयंस कहेंगे, और ये एग्जाम्स में पूछा जाता है। और यही Cl पॉजिटिव अटैच होगा कहाँ पर, एक बार ऑर्थो पोजीशन पे, एक बार पैरा पोजीशन पे। और जो पैरा वाला हमारे पास होता है ये मेजर प्रोडक्ट रहेगा, और माइनर हमारे पास कौन सा रहेगा, ऑर्थो वाला। तो इसके अंदर ये आपने बहुत अच्छे तरह से लर्न करना कि इलेक्ट्रोफाइल क्या है, यहाँ पर क्लोरीनियम आयन Cl पॉजिटिव जो अटैच हुआ कहाँ पर, ऑर्थो पोजीशन पे और पैरा पोजीशन पे। नेक्स्ट हमारे पास इसी के अंदर जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction है बच्चों, नाइट्रेशन। अब नाइट्रेशन के लिए हमने क्लोरोबेंजीन के अंदर क्या डालना है, कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री। अब एच एन ओ थ्री को हमने ब्रेक करके लिखा एच ओ और एन ओ टू। जो एच ओ पे नेगेटिव चार्ज होता है, एन ओ टू पे पॉजिटिव चार्ज, और यही इलेक्ट्रोफाइल है इसके अंदर। तो इसकी पोजीशन एक बार कहाँ पर आएगी, ऑर्थो पे, और एक बार कहाँ पर आएगी, पैरा पोजीशन पे। तो हमारे पास क्या बन जाएगा इसके अंदर, एक बार ऑर्थो पे आई नाइट्रो की, एक बार पैरा पे। तो पैरा वाला हमारे पास मेजर प्रोडक्ट रहेगा। अब इसका आपने नाम करना है तो नाम क्या रहेगा बेसिकली बच्चों, one two three and this is a four. तो वन क्लोरो फोर नाइट्रो और दिस इज ए बेंजीन। या फिर इसका करना चाहते हो तो वन हमारे पास क्लोरो टू नाइट्रो और this is a benzene. Next हमारे पास रहेगा सल्फोनेशन reaction. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction के अंदर। अब सल्फोनेशन के अंदर आपने क्या डालना है, कंसंट्रेटेड H two S O four डालना है, उसको फर्दर हीट करना है।
अब इसके अंदर यदि हम H two S O four को तोड़ते हैं बेसिकली बच्चों एच ओ नेगेटिव और एस ओ थ्री एच में टूटता है, और जो एस ओ थ्री एच होता है वही हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल होगा, उसकी पोजीशन एक बार ऑर्थो पे आएगी और एक बार कहाँ पर, पैरा पे। और पैरा वाला आइसोमर हमारे पास मेजर होता है due to the symmetry of a constituent particle, और ये ऑर्थो वाला हमारे पास माइनर होगा। अब इसका जो आपने नाम करना है यदि I U P S C one two, तो टू पे हमारे पास chloro, this is a benzene, और इसको हम क्या बोलते हैं, सल्फोनिक एसिड। ऐसे ही हमारे पास one two three and this is a four, four chloro and this is a benzene, और ये हमारे पास क्या बन गया, सल्फोनिक एसिड। तो ये सल्फोनेशन reaction के अकॉर्डिंग आते हैं, ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा फ्रीडल क्राफ्ट reaction. और फ्रीडल क्राफ्ट reaction बेसिकली बच्चों दो टाइप की होती है, जिसको हम एल्काइलेशन बोलते हैं और एसाइलेशन। और मैं वो NCERT की NICHOD reaction करा रहा हूँ जो आपके एग्जाम के लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो इसके अंदर हम क्या लेके चलेंगे, क्लोरोबेंजीन के अंदर आपने एल्काइल हैलाइड डाल दिया, जिसको हम फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन reaction कहते हैं। किसकी प्रेजेंस में करनी है आपने, anhydrous A L C L three या फिर एनहाइड्रस F E C L three. तो हमारे पास जो सी एच थ्री है वो यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल है, सी एच थ्री पॉजिटिव होता है, तो उसकी पोजीशन एक बार कहाँ पर आएगी, ऑर्थो पे, और एक बार कहाँ पर, पैरा पे। और पैरा वाला हमारे पास मेजर रहेगा बेसिकली, और जो ऑर्थो वाला है वो माइनर प्रोडक्ट रहेगा। अब इसका नाम हमारे पास वन टू, तो वन क्लोरो टू पे मिथाइल और दिस इज ए बेंजीन। ये हमारे पास one chloro four methyl, this is a benzene. तो ये हमारे पास बनेगी फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन reaction, जो लुईस एसिड कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होती है। नेक्स्ट हमारे पास जो reaction है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन reaction, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले जनरल वे में एसाइल ग्रुप होता क्या है, R C double bond O को एसाइल ग्रुप कहते हैं, इसको आर सी ओ लिख देते हैं। अब इसके अंदर जो reaction आपने करनी होती है बेसिकली बच्चों फॉर्माइल ग्रुप के साथ एच सी ओ को, एसिटाइल हमारे पास C S three C double bond O होता है। यदि बेंजोइल ग्रुप के साथ करनी है तो C six H five C double bond O होता है। अब इसके अंदर आप तीनों में से किसी के साथ भी एग्जाम्स में आती है, पर जो मोस्ट प्रोबेबल है वो हमारे पास एसिटाइल ग्रुप वाली होती है। अब इसके अंदर हमने क्या लेके चले, क्लोरोबेंजीन लेके चले। क्लोरोबेंजीन में हमने क्या डाल दिया, acetyl chloride, C S three C double bond O C L. अब इसको एसिटाइल क्लोराइड भी कहते हैं, और यदि इसका I U P S C name करें तो बेसिकली बच्चों इसको इथेनॉइल, इथेनॉइल क्लोराइड कहते हैं। अब ये हमारे पास C S three C double bond O, this is a electrophile. अब इसकी पोजीशन एक बार ऑर्थो पे जाएगी और एक बार इसकी पैरा पे, और इधर से एच और इधर से C L as a by product बाहर निकल जाएगा। तो सी ओ सी एस थ्री कहाँ पर अटैच हो गया, एक बार ऑर्थो पे और एक बार हमारे पास कहाँ पर, पैरा पोजीशन पे। तो इसका नाम कहाँ से स्टार्ट करोगे बच्चों, आई यू पी एस सी के अंदर वन टू, तो टू पे क्लोरो और दिस इज ए हमारे पास दो कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, एस्ट, और ये हमारे पास फिनाइल ग्रुप है, और ये ग्रुप कौन सा है, कीटोन। तो आपने लिखा टू क्लोरो एसीटोफिनोन, ये माइनर प्रोडक्ट रहेगा, और ये हमारे पास फोर क्लोरो, नंबरिंग नीचे से करोगे, four chloro acetophenone, this is a मेजर प्रोडक्ट। तो ये फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन और एल्काइलेशन दोनों ही reaction आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। name Reaction भी है, वैसे प्रिपरेशन के रूप में भी पूछ ली जाती है। नेक्स्ट reaction हमारे पास है reaction विद मेटल। अब इसके अंदर बेसिकली हम दो name Reaction करने वाले हैं बच्चों, जिसको हम वुड्स फिटिंग reaction कहते हैं, और नेक्स्ट हमारे पास कौन सी रहेगी, फिटिंग reaction. अब यदि हम वुड्स फिटिंग reaction की बात करें तो इसके अंदर हमने एक तो एराइल हैलाइड ग्रुप लेके चलना है और एक एल्काइल हैलाइड, बस इतना ही डिफरेंस है, क्योंकि वुड्स reaction के अंदर हम क्या यूज करते थे, दोनों ही एल्काइल हैलाइड ग्रुप यूज करते थे। But in this reaction one is a alkyl halide group use करेंगे और एक दूसरा एराइल हैलाइड। एराइल हैलाइड हमारे पास क्या होता है, बेंजीन के ऊपर एक्स, this is a aryl halide, और इसके अंदर एल्काइल हैलाइड आर एक्स होता है हमारे पास, प्लस क्या डालेंगे इसके अंदर टू एन ए। अब यहाँ से टू एन ए एक्स बाहर निकलेगा और जो ये एल्काइल ग्रुप वो अटैच हो जाएगा किसके साथ, बेंजीन रिंग के साथ। किसकी प्रेजेंस में reaction करनी है आपने इसको, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तो ये हमारे पास बन गया alkyl benzene plus two N A X. Further इसकी जो मैंने reaction मॉडिफाइड की है यहाँ पर देखिए, क्लोरोबेंजीन हमने लिया प्लस इसके अंदर क्या डाल दिया टू एन ए। यहाँ पर हमने लिया, यहाँ पर this is a alkyl halide, तो यहाँ से टू एन ए और इधर से सी एल और इधर से सी एल, तो टू एन ए सी एल बाहर निकलेगा और जो मिथाइल ग्रुप है ये अटैच हो जाएगा किसके साथ, बेंजीन रिंग के साथ। किसकी प्रेजेंस में करोगे, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तो हमारे पास क्या बन गया, टोलिन, जिसका नाम रहेगा मिथाइल बेंजीन। तो ये reaction हमारे पास है वुड्स फिटिंग reaction. ऐसी reaction हमारे पास है इसके अंदर बेसिकली बच्चों फिटिंग reaction. अब फिटिंग reaction के अंदर हमने क्या लेना है, दोनों ही अराइल ग्रुप लेने, अराइल हैलाइड ग्रुप लेके चल रहे हैं। तो अराइल हैलाइड में हमारे पास क्लोरोबेंजीन टू टाइम्स लिया, एक इधर लिखा मैंने एक इधर, ताकि reaction आप समझ सकें। टू एन ए सी एल इसमें डाला तो इधर से टू एन ए और इधर से ये भी सी एल और ये सी एल दोनों रिमूव हो जाएंगे, तो दोनों बेंजीन आपस में अटैच हो जाएंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, डाईफिनाइल या फिर बाईफिनाइल। और ये एग्जाम्स में पूछ ली जाती है, क्लोरोबेंजीन कन्वर्ट इनटू बाईफिनाइल। और किसकी प्रेजेंस में करते हैं, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तो ये reaction हमारे पास कौन सी रहेगी, फिटिंग reaction. तो ये एग्जाम के लिए आपने प्रिपेयर करनी है। नेक्स्ट हमारे पास पॉलीहेलोजन कंपाउंड। तो ये भी टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चैप्टर के बिल्कुल एंड में है, इस पे भी काफ़ी रिएक्शंस बनती हैं और काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, वो मैं क्वेश्चन भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जानिए पॉलीहेलोजन कंपाउंड क्या होते हैं कि the organic compound containing more than one hydrogen atom, जिसमें एक से ज़्यादा क्या होते हैं, हेलोजन एटम होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीहेलोजन कंपाउंड। कि वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कंटेन करता है एक से ज़्यादा हेलोजन एटम को, उसको हम पॉलीहेलोजन कंपाउंड कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास C F C L three, C H two C L two, this is the polyhalogen compound. अब हमारे पास जो पहला पॉलीहेलोजन कंपाउंड है, this is a dichloromethane. तो डाइक्लोरोमीथेन का फॉर्मूला बच्चों क्या रहेगा, C H two C L two. अब यहाँ पर हमने मीथेन लिया, इसके अंदर टू टाइम हमने सी एल टू डाल दिया in the presence of a sunlight. तो यहाँ से टू सी एल अटैच हो जाएंगे और इधर से टू एच निकलेंगे, तो हमारे पास क्या बन गया, C H two C L two, this is a dichloromethane plus क्या निकल के आ गया, टू एच सी एल। तो ये हमारे पास पहली प्रिपरेशन है किसकी, हेलोजन कंपाउंड की, जो आपने प्रिपेयर करनी है बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारे पास है इसके अंदर सेकेंड पॉलीहेलोजन के अंदर ट्राइक्लोरोमीथेन। ट्राइक्लोरोमीथेन को हम बेसिकली बच्चों क्या बोलते हैं, क्लोरोफॉर्म भी कहते हैं, जो सी एच सी एल थ्री होती है। अब मीथेन के अंदर आपने थ्री टाइम क्या डाल दिया, C L two in the presence of a sunlight. अब यहाँ से थ्री सी एल अटैच हो जाएंगे और इधर से तीन एच निकलेंगे, तो हमारे पास C H C L three plus three H C L निकलेगा। This is a chloroform. Methane से क्लोरोफॉर्म में चेंज हो गया। अब इसके अंदर जो मेन इंपॉर्टेंट है, जो बोर्ड एग्जाम्स में पूछ ली गई है कि जब हम क्लोरोफॉर्म के टू मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, लाइट की प्रेजेंस में लेके चलते हैं तो हमारे पास फोस्जीन गैस बनती है, जिसको हम सी ओ सी एल टू कहते हैं। This is a very very important reaction for your exam. Plus क्या निकलेगा as a by product, H C L. तभी मैंने इसको यहाँ पर नोट में मेंशन किया, ये आपने अच्छी तरह से प्रिपेयर करनी है कि जब हमने टू मॉलिक्यूल किसके लिए क्लोरोफॉर्म के ऑक्सीजन उसके अंदर डाल दिया in the presence of a sunlight, तो हमारे पास क्या निकला, C O C L two. This is a phosgene plus H C L. Next हमारे पास जो reaction है बेसिकली बच्चों पॉलीहेलोजन कंपाउंड की, वो है ट्राई आयोडोमीथेन, जिसको हम आयोडोफॉर्म टेस्ट भी कहते हैं। सी एच आई थ्री बनता है जो येलो कलर के प्रेसिपिटेट बन के आते हैं। अब ये जो reaction होती है बेसिकली बच्चों आइसोप्रोपाइल अल्कोहल वाले ग्रुप के साथ ही होती है, तो C H three C H के साथ ओ एच ग्रुप और यहाँ पर मिथाइल ग्रुप। इसमें आपने क्या डाला, आयोडीन प्लस एन ए ओ एच, तो यहाँ से सी एच और इधर से आई थ्री, हमारे पास इसको बैलेंस करना है, तो सी एच आई थ्री के येलो कलर के क्या निकलेंगे हमारे पास, प्रेसिपिटेट। बाकी क्या बच गया, C H three C H और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और उसके साथ क्या लग जाएगा, ओ एन ए। तो ये हमारे पास एज ए बाई प्रोडक्ट निकलेगा इस reaction के अंदर, जिसको हम आयोडोफॉर्म, इसको आप फर्दर चैप्टर के अंदर करोगे वहां पर प्रॉपर एक्सप्लेन है आयोडोफॉर्म reaction होती क्या है। नेक्स्ट हमारे पास इसी के अंदर है कि जब हमने आयोडोफॉर्म को एयर और मॉइस्चर के अंदर डाल दिया, उसको हीट करते हैं तो हमारे पास iodine plus carbon dioxide plus क्या निकलता है, वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन निकल के आती है। ये reaction भी आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेनी है। नेक्स्ट जो हमारे पास reaction रहेगी टेट्राक्लोरोमीथेन, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको हम सी सी एल फोर कहते हैं। तो जब हमने क्लोरोफॉर्म लिया सी एच सी एल थ्री, इसके अंदर सी एल टू डाल दिया in the presence of a sunlight, तो यहाँ से बेसिकली बच्चों एक सी एल अटैच हो जाएगा और इधर से एक एच और इधर से एक C L as a by product के रूप में निकलेगा। तो ये हमारे पास क्या बन गया, टेट्राक्लोरोमीथेन, जिसको हम सी सी एल फोर कहते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास फिफ्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ और सेवन, ये reaction आपके बोर्ड के लिए टॉप रहने वाली है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो reaction है बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको हम फ्रियोन्स कहते हैं। अब फ्रियोन्स हमारे पास इसका पहले फॉर्मूला जानिए C C L two F two, जिसको हम क्या लिखते हैं, dichloro. This is a dichloro difluoro, और ये हमारे पास क्या बन गया, मीथेन बन गया। अब इसका दूसरा नाम हमारे पास फ्रियोन ट्वेल्व भी बोला जाता है, तो डाइक्लोरो डाईफ्लोरो मीथेन। अब इसके अंदर जो reaction होती है बेसिकली बच्चों स्वार्ट्स reaction के अकॉर्डिंग होती है, वही मेटालिक फ्लोराइड यूज करते हैं इसके अंदर। जब हमने सी सी एल फोर लिया कार्बन टेट्राक्लोराइड। इसके अंदर क्या डाल दिया, एंटीमनी ट्राईफ्लोराइड डाल दिया एस बी एफ थ्री। जैसे इसको फर्दर हीट करते हैं तो हमारे पास सी के साथ क्या आ जाएगा, सी एल टू, और इधर से दो सी एल निकल जाएंगे और दो एफ अटैच हो जाएंगे। तो हमारे पास बन गया C C L two F two, this is a freons plus antimony trichloride निकल जाता है, इसको हम बोलते हैं फ्रियॉन्स। तो ये reaction प्रिपरेशन भी आपने बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करनी है। नेक्स्ट हमारे पास जो reaction है बेसिकली बच्चों बी एच सी। तो सबसे पहले तो आप जानोगे बी एच सी की फुल फॉर्म क्या होती है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड। जब हमने बेंजीन लिया, इसमें थ्री सी एल टू डाला in the presence of a sunlight, तो हमारे पास यहाँ पर क्या हो गए, छः सी एल अटैच हो गए इस ग्रुप के साथ, तो इसको हम बोलते हैं बी एच सी। तो ये reaction भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास बेसिकली बच्चों डी डी टी। तो डी डी टी वाली की स्ट्रक्चर एग्जाम में पूछ ली जाती है, इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है और इसकी reaction प्रिपरेशन भी। तो सबसे पहले हम जानेंगे डी डी टी की फुल फॉर्म क्या होती है, dichloro diphenyl dichloro diphenyl trichloro ethane. This is the full form of a DDT. Simple है, dichloro diphenyl trichloro ethane. अब इसके अंदर क्लोरल लेके चलते हैं बच्चों। क्लोरल होता क्या है, सी के साथ थ्री सी एल ग्रुप अटैच होते हैं, सी एल थ्री सी, और उसके साथ सी के साथ हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप, यहाँ पर एच लगा दिया डबल बॉन्ड ओ, तो इसको हम क्लोरल कहते हैं। तो इसके अंदर आपने क्या डाला, this is a chlorobenzene, two times आपने डालना है। किसकी प्रेजेंस में करोगे, कंसंट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में। तो यहाँ पर मैंने इसको जस्ट ब्रेक करके लिखा ताकि आपको समझ में आए, इधर से ये हाइड्रोजन रिप्लेस होगा, इधर से भी हाइड्रोजन निकलेगा, इधर से ऑक्सीजन, तो ये कार्बन सीधा बेंजीन ग्रुप के साथ क्या हो जाएगा, अटैच। तो हमारे पास जो बाय प्रोडक्ट बन, ये प्रोडक्ट बन के आया इसके अंदर सी एल थ्री सी, ये सेम रहेगा, सी के साथ एच है बेसिकली बच्चों, और डायरेक्टली क्या हो गया, क्लोरोबेंजीन अटैच हो गया। प्लस क्या निकल के आया, वाटर मॉलिक्यूल। इसको हम बोलते हैं डीडीटी reaction. काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। किसकी प्रेजेंस में होती है, कंसंट्रेटेड H two S O four, जो किसका काम करता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करेगा। तो ये थी हमारे पास टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट reaction जो आपका NCERT NICHOD मैंने आज कराया Haloalkanes and Haloarenes। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको नेक्स्ट चैप्टर कराएंगे, उसकी भी proper reaction as it is कराई जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप कोई भी ऐसी वीडियो मिस ना करें। मेरी तरफ से सभी स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।